तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस टाइप का जो Ventilation Fan होता है या फिर Exhaust Fan कह सकते हैं, अगर ख़राब हो गया तो कैसे चेक करना है, इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए एक बार चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, चेक करने के लिए एक एक्सटेंशन बोर्ड ले लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे चेक करने के लिए एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया। अब इसके वायर को लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसके वायर को लगा दिया, एक बार ऑन करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे स्विच को ऑन कर दिया। यहाँ पर जो हमारा Exhaust Fan है नहीं चल रहा है। अगर आपका भी Exhaust Fan नहीं चल रहा तो आपको क्या करना है, सप्लाई को ऑन करके इसकी पंखड़ी घुमा के चेक करना है। कभी कभार क्या होता है, जो इसका कैपेसिटर होता है वीक होता है, जिसकी वजह से हमारा जो Exhaust Fan है चलता नहीं है। जैसे इसकी पंखड़ी घुमाते हैं वैसे ही Exhaust Fan चलने लग जाता है। इससे पता चल जाता है इसकी कैपेसिटर जो है वीक है। तो अगर कैपेसिटर वीक है तो आपको क्या करना है, इसका कैपेसिटर चेंज कर देना है। बट यहाँ पर जैसे मैंने इसकी पंखड़ी घुमाया, यहाँ पर ये Exhaust Fan chal nahi raha, तो हमें चेक करना है इसके अंदर फॉल्ट क्या है। तो इसके ऊपर वाले कवर को निकाल देते हैं। इसके अंदर क्या होता है, इसका कनेक्शन होता है मोटर के, तो यहाँ पर लॉक होता है चारों साइड में, तो आपको लॉक को खोल के इसको इसके बाहर वाले कवर को निकाल देना है। तो देखिए यहाँ पर मैं इसके कवर को निकाल देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने निकाल दिया और यहाँ पर आपको एक छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है, इसमें स्क्रू लगा हुआ है, इसके अंदर कनेक्शन हुए होते हैं और इसमें कैपेसिटर भी होता है। तो आपको क्या करना है, इसको खोल लेना है। देखिए यहाँ पर मैं टेस्टर की सहायता से इस बॉक्स को खोल देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने ओपन कर दिया, इसमें आपको ये कैपेसिटर दिखाई दे रहा है और साथ में इसके कनेक्शन भी हो रखे हैं, आपको नीचे दिखाई दे रहा है। इसमें जो मोटर की वाइंडिंग, इसमें तीन वायर आई हुई है। और कैपेसिटर की बात करें, यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा है ये 1.2 माइक्रो फैराड का है, 1.2 MFD का। तो अगर आपका कैपेसिटर वीक है तो आपको क्या करना है, मार्केट से इस टाइप का जितने भी माइक्रो फैराड का कोई कैपेसिटर लगा है आपको परचेज़ करके किसी भी इलेक्ट्रिकल शॉप से परचेज़ कर सकते हैं। और जैसे वायर इसमें कनेक्शन हो रखा है वैसे ही करना है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती कनेक्शन करने में। तो यहाँ पर इसे हम निकाल लेते हैं। यहाँ पर देखिए जो कैपेसिटर की वायर है दो वायर के साथ कनेक्ट हो रखी है, पीले तार के साथ कनेक्ट हो रखा है और एक में मेन सप्लाई भी कनेक्ट हो रखी है। तो आपको चेक कर लेना, या फिर आप कैपेसिटर को निकालने से पहले एक फ़ोटो भी ले सकते हैं ताकि आपको दोबारा कनेक्शन करने में प्रॉब्लम नहीं आए। कभी कभार क्या होता है लोग कन्फ्यूज जाते हैं, या फिर अगर कैपेसिटर की वायर आप कनेक्ट कर देते हैं, मेन सप्लाई की वायर अगर दूसरे वायर में कनेक्ट कर देते हैं तो क्या होता है, जो फ़ैन होता है उल्टा चलने लग जाता है। तो आपको इस बात का भी ध्यान देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों वायर को निकाल दिया। अगर आपके Exhaust Fan में कैपेसिटर वीक है तो आपको चेंज कर देना। अगर कैपेसिटर वीक नहीं है, मान लेते हैं कैपेसिटर इसकी पंखड़ी घुमाने के बाद ही हमारा Exhaust Fan नहीं चल रहा, तो आपको क्या करना है, इसकी जो वाइंडिंग की तीन वायर है आपको उसको चेक करना है। तो यहाँ पर इसे चेक करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर मेन सप्लाई की वायर भी इसमें कनेक्ट हो रखी है, इसको भी हमें निकाल देना है ताकि हम इसकी मोटर की वाइंडिंग को चेक कर सकें। आप भी आसानी से चेक कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती इसमें। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, मेन सप्लाई की वायर को अलग कर देना ताकि यहाँ पर जो मोटर से तीन वायर आई हुई वाइंडिंग के तीनों वायर को हम चेक कर सकें। देखिए यहाँ पर तीनों मोटर की वाइंडिंग की वायर को अलग कर दिया है और इसी मेन सप्लाई की जो ग्रीन वाली वायर थी इसको ना भी हटाए तो कोई दिक्कत नहीं। एक बार आपको ये भी चेक कर लेना मोटर जाम तो नहीं है। कभी कभार क्या होता है मोटर जाम होता है जिसकी वजह से भी हमारे जो Exhaust Fan चलती नहीं है।
तो यहाँ पर हमें इसके शाफ्ट को एक बार घुमा के चेक करना है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पर घुमाया, शाफ्ट क्या है, फ्री घूम रही है, तो इसका मतलब ये जो मोटर है वो जाम नहीं है। इसके बाद हमें क्या करना है, जो मोटर की वाइंडिंग के तीन वायर है इसको चेक करना है। सबसे पहले चेक करने से पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर मेन सप्लाई की वायर और कैपेसिटर की वायर को अलग कर देना है, तभी आप इसकी मोटर की वाइंडिंग चेक कर सकते हैं। इसे चेक करने के लिए देखिए यहाँ पर मैंने एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया। अगर आपके पास एक्सटेंशन बोर्ड नहीं भी है तो आप इसको किसी भी अपने Switch Board के पास चेक कर सकते हैं। इसे चेक करने के लिए मैं सीरीज टेस्ट लैम्प बनाया। देखिए यहाँ पर मैंने बल्ब होल्डर ले लिया है। होल्डर में जैसे तार कनेक्ट होते हैं वैसे ही कनेक्ट हो, और यहाँ पर जो बल्ब होना चाहिए सौ वाट का होना चाहिए। एलईडी बल्ब यहाँ पर वर्क नहीं करेगा। और यहाँ पर इसे हमें एक साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर हमें क्या करना है, इस वायर के अलावा हमें एक वायर का टुकड़ा और चाहिए। यहाँ पर देखिए एक वायर का पीस मैंने और ले लिया। इसके बाद हमें ये करना है, जो होल्डर में दो तार कनेक्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, दोनों में से किसी भी एक तार को आपको क्या करना है, सॉकेट के किसी भी एक टर्मिनल पर लगा देना है। अगर आप एक्सटेंशन बोर्ड यूज़ कर रहे हैं या फिर Switch Board में यूज़ कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर हम सॉकेट के देखिए पहले वाले टर्मिनल पर लगा दिया हमने, और दूसरे वायर को इस टाइप से पकड़ लेना ताकि करंट ना लगे। और जो हमने एक वायर का पीस लिया था, टुकड़ा लिया था, हमें क्या करना है, इस टाइप से पकड़ लेना। और जो दूसरा इसका साइड है उसे हमें सॉकेट के दूसरे वाले टर्मिनल पर लगा देना। इस टाइप से देखिए दूसरे टर्मिनल मैंने लगा दिया। यहाँ पर जो हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प है वो बन चुका है। इस टाइप से हमें बनाना होता है। देखिए एक बार हम इन दोनों को वायर को टच करके चेक करते हैं। तो जैसे मैं टच किया, यहाँ पर जो बल्ब हमारा चल रहा है, इससे हमें क्या करना है, मोटर की वाइंडिंग को चेक करना है। तो यहाँ पर जो आपको तीन तार दिखाई दे रहे हैं, तीनों पे एक एक करके चेक करना है। देखिए यहाँ पर लाल और पीले वाले तार को चेक करते हैं, तीसरे वाले को देखिए यहाँ पर बल्ब जल रहा है। अब हम लाल वाले और बीच वाले पीले वाले तार को टच करते हैं। देखिए यहाँ पर जो बल्ब है नहीं जल रहा है, इसका मतलब ये बीच वाली जो वाइंडिंग की वायर है इसमें प्रॉब्लम है। जब पहले और लास्ट वाले वायर पे लगाते हैं, यहाँ पर जो बल्ब हमारा जल रहा है, मगर जब पहले और बीच वाले वायर पे लगाते हैं, देखिए यहाँ पर बल्ब नहीं जल रहा है, और बीच वाले और लास्ट वाले पे लगाते हैं तो भी हमारा बल्ब नहीं जल रहा है। इसका मतलब जो बीच वाली वायर है उसकी जो वाइंडिंग है वो जल गई, जिसकी वजह से हमारी जो Exhaust Fan की मोटर है वो चल नहीं रही है। तो इस टाइप से हमें तीनों वायर पे एक एक करके चेक करना होता है। अगर किसी भी एक वायर, दो वायर, तीनों वायर पे सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब मोटर की वाइंडिंग में प्रॉब्लम है, मोटर की वाइंडिंग जल गई है। तो इसके लिए आपको दोबारा इसकी वाइंडिंग करवानी पड़ेगी। इसी के साथ हमें ये भी चेक करना होता है जो हमारी मोटर है शॉर्ट तो नहीं, क्या होता है जो मोटर के अंदर वाइंडिंग की वायर होती है हीट होने की वजह से जल जाती है और मोटर की बॉडी से टच हो जाती है, और तीनों वायर पे सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब जलता रहता है। तो हमें ये भी चेक करना है मोटर शॉर्ट तो नहीं है। चेक करने के लिए हमें एक वायर मोटर की वाइंडिंग की वायर से लगाना है और दूसरे को मोटर की बॉडी से टच करना है इस टाइप से। अगर यहाँ पर बल्ब जल जाता है तो इसका मतलब मोटर शॉर्ट है, अगर नहीं जल रहा है इसका मतलब मोटर शॉर्ट नहीं है। देखिए यहाँ पर दूसरे वायर और बॉडी बॉडी से टच करते हैं, यहाँ पर भी बल्ब नहीं जल रहा है। और इसी तरह हमें तीसरे वायर पे और मोटर की बॉडी से टच करना है। देखिए यहाँ पर ही हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब हमारी जो मोटर शॉर्ट नहीं है। और जैसे कि हम मोटर की वाइंडिंग की वायर को चेक करते हैं तो यहाँ पर देखिए पहले और तीसरे वाले वायर पे हमारा जो बल्ब जल रहा है बीच वाले के साथ नहीं जल रहा है, इसका मतलब बीच वाली वाइंडिंग में प्रॉब्लम है, वाइंडिंग जल गई। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मोटर की दोबारा वाइंडिंग करवानी, जिससे आपका Exhaust Fan चलने लग जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप से आप भी अपने Exhaust Fan को चेक कर सकते हैं। अगर आपको इसे फिर भी चेक करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो Please इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Please मेरे चैनल को Subscribe कर देना।
इस Bell icon को प्रेस कर देना, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।